खेसारी जब नए साल पर मुर्गी के ऊपर गाना लेकर आए थे तो बहुत ज़्यादा विवाद हुआ था। गाने में खेसारी मुर्गी को जैसे झुला रहे थे, उसको लेकर खेसारी को खूब ट्रोल किया गया था। इसके बाद सिंगर प्रमोद प्रेमी यादव से उनका विवाद हो गया और तब से मुर्गी के ऊपर दर्जनों गाने भोजपुरी में बन चुके हैं। लेकिन इतने विवाद के बावजूद खेसारी लाल यादव फिर बाज नहीं आए और फिर से खेसारी मुर्गी के ऊपर एक नया गाना लेकर आ गए हैं। इस बार खेसारी मुर्गी कहाँ से आएगी या मुर्गी कहाँ की है, उस डिस्कशन से आगे बढ़ गए हैं। पिछली बार जो खेसारी मुर्गी को पकड़कर झुला रहे थे, वो मुर्गी अब कट चुकी है। नए गाने में खेसारी लाल यादव मुर्गी कैसे बनाना है उसको समझा रहे हैं। वो अपने नए गाने में मुर्गी बनाने की रेसिपी हीरोइन को समझाते हुए नजर आ रहे हैं। और यह सारा का सारा कुछ हो रहा है खेसारी लाल के इस साल के पहले होली सॉन्ग में। खेसारी लाल यादव 2023 का अपना पहला होली सॉन्ग लेकर आ रहे हैं। खेसारी का इस साल का पहला होली का गाना सारेगामा हम भोजपुरी चैनल से रिलीज होने वाला है और इसको लेकर पिछले दो तीन दिन से चैनल द्वारा माहौल बनाया जा रहा था। पहले चैनल की तरफ से एक छोटा सा वीडियो क्लिप डाला गया जिसको टीजर कह सकते हैं। हालांकि इस गाने का, इसमें कोई गाने का जिक्र नहीं था, इसमें सिर्फ यह बताया जा रहा था कि खेसारी लाल यादव अपने पहले होली के गाने के साथ जल्दी ही दर्शकों के बीच आने वाले हैं। और आज खेसारी के इस गाने का टीजर रिलीज हुआ जिसमें खेसारी के इस गाने का नाम पता चल रहा है। उनके नए गाने का नाम है मुर्गिया तसली में बनी। अब यह गाना कैसा है, इस गाने में खेसारी के साथ कौन-कौन दिखने वाला है, हर चीज़ के बारे में विस्तार से वीडियो में आगे बात करेंगे। पर उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी मोहित खड़े हैं। खेसारी का इस साल के होली के पहले गाने का टीजर आज सुबह 11 बजे सारेगामा हम भोजपुरी चैनल से रिलीज किया गया और रिलीज के चार घंटे में इस पर एक लाख पचहत्तर हजार व्यूज दिख रहे थे। गाने पर चार घंटे में तैंतालीस हजार से ऊपर लाइक भी हो चुका था। साथ ही कमेंट्स की संख्या भी साढ़े छः हजार के ऊपर पहुंच चुकी थी। यानी खेसारी के इस गाने का टीजर भी दर्शकों को पसंद आया। लोग इस वीडियो को भी खूब शेयर कर रहे हैं। वैसे तो आमतौर पर यही देखने को मिलता है कि कोई भी गाना रिलीज होता है तो उससे पहले टीजर आता है। हालांकि पवन सिंह ने अपना गाना पाँचे के नाचे अइयो को बिना टीजर के ही डायरेक्ट गाना को रिलीज कर दिया था, लेकिन खेसारी का तो अलग ही अंदाज है। और जब चैनल सारेगामा हम भोजपुरी हो तो वहां पर खेसारी का अलग ही रुतबा है। खेसारी के नए होली गाने का टीजर रिलीज होने से पहले एक और टीजर आया, यानी खेसारी का गाना अभी रिलीज नहीं हुआ है, गाने का टीजर आया है और इस टीजर से पहले एक प्री टीजर रिलीज हुआ था। उसमें बताया जा रहा था कि खेसारी अब इस साल का अपना पहला होली का गाना लेकर आने वाले हैं। वीडियो में बताया जा रहा था कि आप लोग तैयार हो जाइए, इस साल ट्रेंडिंग स्टार के साथ बवाल मचने वाला है, वह जल्द ही अपना पहला होली का गाना लेकर आने वाले हैं। और इस प्रकार से पूरा माहौल बनाने के बाद आज खेसारी के गाने का टीजर रिलीज हुआ और टीजर में खेसारी के गाने का नाम बताया गया। अगर बात करें इस टीजर की तो खेसारी इसमें एक लाल प्रिंटेड शर्ट में दिख रहे हैं, शर्ट के बटन खुले हुए हैं, वो अपनी बॉडी दिखा रहे हैं। और उसके बाद गाने में जो खेसारी की हीरोइन है वो एक प्लेट में कटे हुए मुर्गे के पीस लेकर आती है। वो परेशान है कि इसको, इस चिकन को बनाना कैसे है और तभी पीछे से आवाज़ आता है कि मुर्गियाँ तसली में बनी। यानी नए साल में जो खेसारी मुर्गी कहाँ से लाना है और मुर्गी कहाँ की है, इस बात को दिखा रहे थे, इस बात को बता रहे थे। अब होली आते आते खेसारी उससे आगे बढ़ चुके हैं। अब वो मुर्गी काट कर उसको बनाने का तरीका समझा रहे हैं। अब देखना है भोजपुरी में मुर्गी बनाने की जो रेसिपी है उसको ऊपर कितने सारे और गाने आते हैं। बात करें इस गाने की तो यह गाना कब रिलीज होगा इसका डेट तो अभी कुछ नहीं बताया गया है, लेकिन अक्सर यही होता है कि टीजर रिलीज के अगले दिन ही गाना भी आ जाता है, क्योंकि अगर गाना रिलीज करने में लेट हुआ तो दूसरे लोग इसको चुरा कर तुरंत गा देते हैं। टीजर में जो गाने का म्यूजिक सुनाई पड़ रहा है उससे पता चल रहा है कि इस गाने का म्यूजिक भी खेसारी के नए साल पर आए हुए गाने मुर्गिया आरा के हिये जैसा ही है, यानी गाने में सिर्फ लिरिक्स ही बदले हुए सुनने को मिलेंगे। वीडियो में खेसारी के अपोजिट पारुल यादव दिख रही हैं और खेसारी के साथ इसमें नेहा राज ने आवाज़ दी है। गाने का लिरिक्स और म्यूजिक कृष्णा बेदर्दी का ही है। इन्होंने ही नए साल वाला गाना भी बनाया था, यानी बेदर्दी साहब को बस लिरिक्स चेंज कर देना था और एक नया गाना बनकर तैयार था। इस वीडियो का डायरेक्टर है टीम संजू और गाने को कोरियोग्राफ किया है लकी विश्वकर्मा ने। अब देखना है यह गाना कल रिलीज होता है या एक दो दिन बाद आता है और यह गाना पुराने गाने के जैसा होता है या उससे कुछ अलग होता है। बाकी आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।